Hello students, myself Vishwajeet Chhatwani, I am a chartered accountant, assistant professor in government college. आप सबका मैं स्वागत करता हूं ज्ञानदूत 2.0 के इस कार्यक्रम में, जो college आयुक्तालय की एक पहल है। ज्ञानदूत 1.0 में भी मुझे आपसे रूबरू होने का मौका मिला और एक बार फिर आ, मैं आपके लिए इनकम टैक्स लेकर आया हूं और मुझे दिया गया है दायित्व कि मैं आपको इनकम टैक्स के बारे में कुछ बताऊं। देखिए सर, इनकम कैलकुलेट करने के बहुत तरीके होते हैं और या कहें कि इनकम बहुत हेड से कमाई जा सकती है। आ, आप जॉब करके पैसा कमा सकते हैं, आप बिजनेस करके पैसा कमा सकते हैं, आप अपनी प्रॉपर्टी को किराए पर दे के कमा सकते हैं पैसा, या फिर पैसा आप कमा सकते हैं इंटरेस्ट वगैरह की इनकम से या किसी प्रॉपर्टी को या किसी असेट को बेचकर। तो अलग अलग हेड में मैं आपसे बात करूंगा। आज जो मैं आपसे बात करूंगा वो है Income From House Property कि अगर अगर हम अपना मकान किराए पर देते हैं, मकान ज़रूरी नहीं है, यहाँ पे भी एक कन्फ्यूज़न हो जाता है बहुत लोगों को कि मकान की इनकम ही House Property में आती है। ऐसा नहीं है सर। आपके पास मकान, दुकान, कुछ भी चीज़ है, अगर एक छत है और चार दीवारी है, आपने वो किराए पे दी है, तो जो इनकम होगी वो आपकी Income From House Property मानी जाएगी। ठीक है सर। तो हम बेसिकली ये निकालने वाले हैं इस टॉपिक में। एक्चुअली ये दो वीडियो मैं आपको बना के बताऊंगा। पहले वीडियो में आज अपन थोड़ी सी थ्योरी बात करेंगे और अगले वीडियो में अपन इसके प्रैक्टिकल एस्पेक्ट को भी समझेंगे। तो पहले आप बेसिक एस्पेक्ट देख लीजिए, तभी आप अगले तरफ जा पाएंगे। ठीक है सर, चलिए शुरू करते हैं। तो सर अपना जो टॉपिक है वो है Income From House Property. तो सामान्य विशेषताओं में लिखा है कि किसी मकान या भवन को किराए पर देने से कोई आय होती है तो उसे Income From House Property कहते हैं। आपका मकान है, मकान के बाहर बरामदा भी होगा, आपने उसे किराए पे दिया, या आपकी कोई दुकान है, गोडाउन है, वो किराए पर दिया, तो आपकी इनकम House Property की इनकम मानी जाएगी। ठीक है सर। नेक्स्ट पॉइंट इज, आप ये देखिए कि अगर आपने केवल भूमि को किराए पर दिया, जैसे मान लीजिए कि बिल्डिंग तो आपने किराए पर नहीं दी, आपने केवल ज़मीन ज़मीन को किराए पर दिया, तो वो जो इनकम होगी सर, वो फिर आपकी जो इनकम है वो अदर सोर्स में मानी जाएगी। मान लीजिए मेरे पास एक ग्राउंड है, मेरा एक स्कूल है, स्कूल में है, मैंने ग्राउंड है, वो किसी को किराए पर दे दिया, चार दिन के लिए मेला लगाने के लिए दे दिया या चार दिन के लिए सर्कस लगाने के लिए दे दिया, तो जो ज़मीन से किराया आएगा उसे अदर सोर्स में माना जाएगा। तो House Property की एक बुनियादी कंडीशन मैं आपको बताऊं तो आपके पास एक स्ट्रक्चर होना चाहिए, वो स्ट्रक्चर ज़मीन सहित किराए पर दिया जाता है। खाली ज़मीन को किराए पर दोगे तो वो अदर सोर्स की इनकम मानी जाएगी। ये बहुत की पॉइंट है, आप ध्यान रखिएगा। ठीक है सर, चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। आ, House Property हेड में इनकम दिखाई जाए इसके लिए ज़रूरी है कि वो व्यक्ति उस मकान का स्वामी होना चाहिए। यदि कोई व्यक्ति खुद मकान किराए पर लेकर किसी और को किराए पर देता है तो इनकम को अदर सोर्स में दिखाएंगे। तो सर अब बात क्या है कि मान लीजिए एक ए आदमी होता है, अगर ए आदमी ओनर है और वो अपनी प्रॉपर्टी बी को देता है, ए ओनर है और वो अपनी प्रॉपर्टी बी को देता है, तो तो ये Income House Property में जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर ए ओनर नहीं है और फिर अगर ये किराए पर देता है तो ये मामला आपका अदर सोर्स में जाएगा। अब आप कहेंगे सर ए अगर ओनर नहीं है तो अपनी प्रॉपर्टी बी को कैसे दे देगा? तो देखिए अगर मान लीजिए कि ए ने किसी सी आदमी से प्रॉपर्टी किराए पर ली, ए ने अपने रहने के लिए एक मकान सी से लिया, ठीक है, और फिर उस मकान का कुछ हिस्सा या वो पूरा का पूरा मकान बी को दे दिया, तो ये बंदा खुद भी किराए पे है और वो किसी और को किराए पर दे रहा है, ठीक है, तो इसको बोला जाता है सबलेट। और जो सबलेट से इनकम होती है, सबलेट से जो इनकम होती है वो आपकी सर मानी जाती है आ, कहें तो अदर सोर्स में, वो इनकम आपकी House Property हेड में नहीं जाती, ठीक है सर। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है आ, यदि ज़मीन किसी और की हो और मकान हमारा हो तो भी House Property हेड में टैक्स देना पड़ेगा। यहाँ थोड़ा सही कर लीजिएगा, यहाँ पे टैक्स वर्ड है आपको यहाँ पे अगर आप यूँ समझिए कि कई बार क्या होता है कि हम हाउसिंग बोर्ड में रहते हैं। अब हाउसिंग बोर्ड में जो ज़मीन होती है वो लीज होल्ड होती है और वो हमें जनरली 99 ईयर की लीज पे मिलती है। या यूँ भी समझिए कि किस ज़मीन किसी और की है लेकिन मकान हमने तैयार किया, तो फिर कन्फ्यूज़न होता है कि हम मकान के मालिक हैं या नहीं, तो भी आपको मकान का स्वामी माना जाएगा और इनकम जो होगी उस पर जो टैक्स लगेगा उसे House Property हेड में आपको टैक्स देना पड़ेगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो ये मैं आपको पहले बेसिक बातें बता रहा था। अब आप देखिए आप आ, कैसे इनकम कैलकुलेट करेंगे। जनरली शायद आपको लगता होगा कि आ, कि जो जैसे मान लीजिए एक मकान है, वो मकान दस हज़ार रुपये किराए पर दिया गया, तो आपको लगेगा बारह महीने की इनकम हो गई एक लाख बीस हज़ार रुपये। ये बात बिल्कुल सही है कि बारह महीने की इनकम एक लाख बीस हज़ार रुपये हुई, लेकिन ये केवल सोल फैक्टर नहीं है, केवल इसी को ही इसी को ही आप अपनी इनकम माने ऐसा नहीं है। आपको साथ के साथ ये तो जो है ना, जो मैंने बताया, ये तो है आपका एक्चुअल रेंट, साथ के साथ आपको Municiple Value और Fair rent भी देखना पड़ेगा। Municiple Value और Fair rent क्या होता है मैं अगली स्लाइड में आपको बताऊंगा। पहले आप परफॉर्मा देख लीजिए। सबसे पहले स्टेप वन में लिखा है Municiple Value और fair rent whichever is higher.
यूँ समझिए कि एक क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन में Municiple Value दे रखा है दो लाख रुपया और Fair rent दे रखा है मान लीजिए तीन लाख रुपया। क्या होता है मैं जस्ट अभी बताने वाला हूँ। तो पहले आपको इन दोनों में से जो बड़ी वैल्यू है वो पिक करनी है, Municiple Value और Fair rent में से जो बड़ी वैल्यू है वो आपको पिक करनी है, यानी आप तीन लाख पिक करेंगे। लेकिन आप ध्यान रखिएगा ये जो वैल्यू आप पिक करेंगे वो Standard Rent को क्रॉस नहीं करनी चाहिए। अब एक रेंट और होता है, Standard Rent कहते हैं उसको, आप उसको क्रॉस नहीं करेंगे। तो आपको दो लाख या तीन लाख में से जैसे आपने तीन लाख को पिक कर लिया, संभाल संभाल के पिक कर लीजिएगा। अब मान लीजिए कि Standard Rent आपका है टू पॉइंट सेवन लाख, तो फिर आपको तीन लाख तक नहीं जाना है, आपको फिर टू पॉइंट सेवन लाख पर रुक जाना है। यानी Standard Rent जो होता है वो मैक्सिमम कैप होती है, वहाँ तक आपको रुक जाना है। तो ये तो है आपका पहला स्टेप। दूसरे स्टेप पे आपको लेना है एक्चुअल रेंट रिसीव्ड और receivable if property let out throughout the year. Second step पे आपको अपना एक्चुअल रेंट लेना है। मान लीजिए कि आपका एक्चुअल रेंट है तीस हज़ार रुपया महीना, तीस हज़ार रुपये महीना, तो आपका बारह से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो आपका एक्चुअल रेंट हो गया थ्री पॉइंट सिक्स। इसमें आप ध्यान रखिएगा कि अगर कोई अनरियलाइज रेंट है तो वो आपको माइनस करना है। अगर कोई अनरियलाइज रेंट है तो उसे थोड़ा सा इसमें से माइनस कर दिया जाएगा, अगर है तो, नहीं तो कोई बात नहीं। यहाँ पे आपका आ जाएगा जैसे टू पॉइंट सेवन और थ्री पॉइंट सिक्स में से थ्री पॉइंट सिक्स। इस तरह हमें समझ नहीं आता, एक बार वापस बता दो। देखो पहले आपको Municiple Value और Fair rent में से जो भी बड़ी वैल्यू है वो पिक करनी है, लेकिन ये जो पिक करोगे वैल्यू वो Standard Rent को क्रॉस नहीं कर सकती, इस बात का आपको ध्यान रखना है। ये आपका पहला स्टेप है। दूसरे स्टेप पे आपको एक्चुअल रेंट रखना है, दूसरे स्टेप पे आपको एक्चुअल रेंट रखना है, और एक्चुअल रेंट लिखते समय अगर कोई अनरियलाइज रेंट है तो आपको वो अनरियलाइज रेंट आपको लेस करना है, अगर है तो लेस करना है, ठीक है। फिर आपने ये जो टू पॉइंट सेवन देखा और अभी जो थ्री पॉइंट सिक्स आया इसमें से आपको बड़ी वैल्यू लेनी है। एक दो बार क्वेश्चन करेंगे और अगले वीडियो में मैं जैसे आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चन करना ही बताऊंगा, तो बड़ी वैल्यू छोटी वैल्यू आप आराम से समझ लेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो यहाँ पे आपका ग्रॉस एनुअल वैल्यू आएगा। मैं नहीं कहता कि अभी Income From House Property आई है, एक्चुअली क्या होता है तीन स्टेप होते हैं। पहले स्टेप पे आपको निकालना पड़ेगा ग्रॉस एनुअल वैल्यू, दूसरे स्टेप पे आपको निकालना पड़ेगा नेट एनुअल वैल्यू, और फिर तीसरे स्टेप में आपकी Income From House Property आएगी। चलिए सर अभी अपना आगे देखते हैं। Computation of gross annual value for assessment year twenty one twenty two, ये निकालने का मैंने तरीका देखा। अब म्यूनिसिपल वैल्यूएशन क्या होता है, देखिए आपका जो आ, मकान है या बिल्डिंग है, बिल्डिंग कह लीजिए, आपका बिल्डिंग है वो कहाँ होगा, या तो शहरी क्षेत्र में होगा या ग्रामीण क्षेत्र में होगा। अपन अभी शहरी क्षेत्र की बात करते हैं तो वो किसी नगर पालिका में होगा या नगर परिषद में होगा या नगर निगम में होगा, ठीक है, डिपेंडिंग ऑन द पॉपुलेशन. तो उसको अपन एक तरह से लोकल बॉडी कहते हैं, जो भी म्यूनसिपैलिटी या म्यूनसिपल कॉरपोरेशन होता है उसको अपन लोकल बॉडी बोलते हैं। तो लोकल बॉडी एक किराया तय कर देती है कि इसका किराया इतना होना चाहिए। मान लीजिए आपका ये इतना लंबा चौड़ा बिल्डिंग है और म्यूनसिपैलिटी के हिसाब से इसका किराया 3 लाख रुपए होना चाहिए, तो ये हो गया Municiple Value. ये एक साल का किराया है जो म्यूनसिपल रिकॉर्ड्स में अनुसार आपको लेना चाहिए, ठीक है। अब सेकंड पॉइंट आता है Fair rent. अब मान लो जैसा मेरा मकान है या मेरी बिल्डिंग है, उसी साइज़ की बिल्डिंग उसी साइज़ की बिल्डिंग मेरे पड़ोसी ने 3.5 लाख रुपए किराए में दी है। तो अब आपको इन दोनों में से जो बड़ी वैल्यू है वो वाली वैल्यू पिक करनी है। आपको इस Municiple Value और इस Fair rent में से जो बड़ी वैल्यू है वो पिक करनी है। तो अभी थोड़ी देर के लिए आपका पिक हो गया वैल्यू 3.5 लाख रुपए। आगे बात सुनते हैं। इसके बाद है आपका standard rent. Standard rent control act 1932 के तहत निर्धारित किया गया किराया मानक किराया कहलाता है। देखिए ये जो एक्ट है ये स्टेट वाइज है, हर स्टेट में नहीं है। तो किसी राज्य में तो ये रेंट कंट्रोल एक्ट होता है और किसी राज्य में नहीं भी होता है। तो यूँ समझ लीजिए कि अगर आपको क्वेश्चन में Standard Rent दे रखा है तो ये Standard Rent आपकी हद है, आपको इस हद को क्रॉस नहीं करना। अगर Standard Rent 4 लाख है, इसका मतलब है आपको 4 लाख लेना है, ऐसा नहीं है, तब आप 3.5 लाख ले सकते हो। और अगर आपका Standard Rent 3.2 लाख है तो फिर आपको 3.2 लाख को लेना पड़ेगा। कहने का मतलब है Municiple Value और Fair rent में से आपको जो पसंद आया, आपने जिसको सेलेक्ट करना था सेलेक्ट कर लिया, लेकिन उसको सेलेक्ट करने के बाद आपको उसे Standard Rent से कंपेयर करना है और Standard Rent की हद में आपको रहना है। ज़्यादा हो तो समझो डोंट वरी, कोई बात नहीं, आप आगे बढ़ सकते हैं, यानी 3.5 आपका फाइनल हो गया जैसे इस क्वेश्चन में था। लेकिन अगर आपकी लिमिट ही 3.2 की है तो आपको 3.2 लेना होता है। तो यही मैं समझाने की कोशिश कर रहा था। चलिए सर, और इसके बाद अगर अपन और बात करें तो एक टर्म होता है उसको बोलते हैं अनरियलाइज रेंट। तो ये तो बड़ा आसान है, इसे आप बिजनेस की भाषा में बैड डेट्स कह सकते हैं। जैसे आप बैड डेट समझते हैं क्या होता है कि अगर आपने किसी को आ, उधार दिया और वो आपका पैसा खा गया, तो मकान के केस में क्या होगा सर? मकान के केस में आपने इस भोले भाले मासूम इंसान को <laughs> रहने के लिए मकान दिया और फिर वैसे तो आजकल स्मार्ट हो गए लोग, लेकिन मान लीजिए आपने इसको विश्वास पे मकान दिया और 2 महीने का रेंट दिए बगैर ये बंदा भाग गया, रातों रात इसने मकान खाली किया, आपको पता भी नहीं चला और बिना किराए दिए आपको भाग गया। तो ऐसे रेंट को अपन बोलते हैं अनरियलाइज्ड रेंट। हालांकि इतना आसान नहीं है अनरियलाइज्ड रेंट को मान लेना, प्रूव कर लेना। इनकम टैक्स को बहुत सारी कंडीशंस सेटिस्फाई करनी होती है, तब जाके जो एसेसिंग ऑफिसर होते हैं वो इस बात को मानते हैं कि आपका किराया वास्तव में डूबा भी है। तो इन्होंने कहा कि जब किसी किराएदार से किराया राशि वसूल नहीं हो पाती तो उसे अनरियलाइज रेंट कहते हैं। देखिए अनरियलाइज रेंट का मतलब है पैसा डूब गया, ऐसा नहीं कि बाकी चल रहा है, बाकी चल रहा है, किराएदार आपकी नॉलेज में है बाकी चल रहा है, वो तो मतलब एक तरह की उधार हुई। डूबत का मतलब डूब गया, वो कंफर्म हो गया कि भाई वो आपको बिना किराया देके भाग गया है। ठीक है, चलिए इसके बाद बात करें अपन। नेक्स्ट है वैकेंसी पीरियड। अब कभी कभी तो ऐसा भी होता है कि जैसे आपका मकान है, ठीक है, आ, आ, लेकिन आपको किराएदार नहीं मिलता है। जैसे मान लीजिए कि जनवरी से लेके मार्च तक आखिरी के तीन महीने जो होते हैं साल के, उसमें आपको किराएदार ही नहीं मिला। शुरू में मतलब नौ महीने तो वो किराए पे रहा, फिर उस उसने वो मकान खाली कर दिया और बाद में आगे के तीन महीनों में आपको किराएदार, अच्छा किराएदार नहीं मिला। तो ये जो सिचुएशन है इसको अपन बोलते हैं वैकेंसी पीरियड। क्या कहता है कि जब कोई उपयुक्त यानी अप्रोप्रिएट किराएदार न मिलने की वजह से आपका मकान कुछ समय के या पूरे पूरे समय के लिए खाली रह जाता है, तो ऐसी अवधि को आप वैकेंसी पीरियड कहते हैं। तो इस वैकेंसी पीरियड का भी अपने को एडजस्टमेंट करना होगा। अभी तक मैंने जो आपको टर्म्स बताई अगर आपको समझ में आई हो तो मैंने एक तो आपको बताया Municiple value, fair rent, standard rent, actual rent, unrealise rent, और इन सबको, ये जो शुरुआती मैंने स्टेप बताए तो इन सबसे तो आप ग्रॉस एनुअल वैल्यू तक पहुंच जाएंगे। ग्रॉस एनुअल वैल्यू तक पहुंच जाने के बाद या पहुंचने से ठीक पहले आपको वैकेंसी का एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। अगर क्वेश्चन में वैकेंसी पीरियड गिवन है तो आपको उसका भी एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। ठीक है सर, और अपन बात कर लेते हैं। um, ये पॉइंट अभी नहीं डिस्कस करते हैं, कई बार क्वेश्चन में रेट बदलती हैं तो उस पर अपन अभी डिस्कस नहीं करते। चलिए नेक्स्ट है आ, शुद्ध वार्षिक मूल्य या नेट एनुअल वैल्यू। जैसा कि मैं बता रहा था आपको कि आप जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, आप जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले स्टेप पे वैल्यू सेलेक्ट करने के बाद आपका ग्रॉस एनुअल वैल्यू आएगा। इसमें से आपको म्युनिसिपल टैक्स माइनस करना है, जो भी आपने लोकल बॉडी को टैक्स चुकाए हैं, इनको लोकल टैक्स भी बोलते हैं, तो वो आपको सर क्या करना है, माइनस करना होता है, है ना। ठीक है सर, तो ये आप माइनस करेंगे, लेकिन इसकी कंडीशन है कि म्युनिसिपल टैक्स आप कब माइनस कर सकते हैं। तो पहली बात है कि जैसे अगर आ, ये हैं जी भाई साहब, अगर ये ओनर हैं, अगर ये ओनर हैं तो म्युनिसिपल टैक्स इन्हें चुकाना होगा, ये चुकाएंगे तभी लेस होगा।
कि सर यही तो चुकाएंगे, नहीं, हो सकता है कि इनके रेंट एग्रीमेंट में ये लिखा हुआ हो कि जैसे ये भाई साहब तो हुए लैंडलॉर्ड, मालिक या ओनर कह लो सरल शब्दों में, और ये हुआ टीनेंट यानी किराएदार। तो उन्होंने रेंट एग्रीमेंट में लिख दिया कि भाई आ, मकान की मरम्मत भी आप कराओगे और क्या बोलते हैं जो भी टैक्सेस हैं वो भी आप ही चुकाओगे। अगर बंदा, इस बंदे ने अगर टैक्स चुकाया है तो आपको फिर वो कैलकुलेशन में लेस करने का मौका नहीं मिलेगा। तो पहली शर्त यह है कि ओनर खुद अगर टैक्स चुकाए तो ही ये लेस होगा। दूसरा ये है कि पेमेंट ज़रूरी है। मतलब यह है कि कई बार अगर टैक्स बकाया है, टैक्स आउटस्टैंडिंग है, तो फिर आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा। टैक्स का पेमेंट होना ज़रूरी है, तभी और तभी ही आपको डिडक्शन मिलेगा। ठीक है सर, चलिए तो चलिए और सुन लेते हैं। आ, ऐसा भी हो सकता है कि जैसे मान लीजिए कि आपका लास्ट ईयर में, यानी जो ईयर चल रहा है उससे पहले का आपका टैक्स बाकी हो, तो एक उस साल का टैक्स बाकी है और एक इस साल का टैक्स है, और अगर आपने दो साल का टैक्स चुका दिया तो आपको दो साल के बराबर डिडक्शन मिलेगी। तो इसमें कॉन्सेप्ट ये है कि पेमेंट बेसिस, ये एक्सपेंडिचर ऐसा है जो पेमेंट बेसिस है, आप जितना पेमेंट करोगे आपको उतना डिडक्शन मिलेगा। ठीक है सर, चलिए इसके बाद एक बात आप याद रख लीजिए कि ऐसा हो सकता है कि कई बार आपको पूरा साल कोई किराएदार ना मिले, पूरा साल ही आपको रहने के लिए किराएदार नहीं मिला, तो ऐसे मकान की इनकम शून्य हो जाएगी। ठीक है, फिर अपन इसको किसी वैल्यू से कंपेयर वगैरह नहीं करेंगे। अगर ये साबित हो जाता है कि पूरे बारह महीने आपका मकान खाली रहा तो ऐसे मकान की आय फिर शून्य मानी जाएगी, ज़ीरो मानी जाएगी। ठीक है सर। और एक और बात है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि आप सोच रहे होंगे अरे सर ये तो खूब टैक्स लगता है आजकल। देखिए, आपका जो रहने का मकान है, आपका रहने का जो मकान है, आप उसे मन्नत कहें या जलसा कहें या और भी कोई सुंदर सा नाम हो सकता है, जिसमें आप रहते हैं ना सर, उससे आपकी इनकम शून्य मानी जाती है। कहने का मतलब है अगर मान लीजिए मेरे पास एक ही मकान है, एक ही मकान है और उसमें मैं रहता हूँ या मेरी फैमिली रहती है, तो इस मकान की आय शून्य मानी जाएगी। हाँ, अगर मेरे पास इस मकान के अलावा एक और मकान है और मैंने इस मकान को किराए पे उठाया है, तो इसकी इनकम कैसे कैलकुलेट होगी, यही हम सीख रहे हैं। जो मकान किराए पे उठाया, मैं एक बार फिर बोल देता हूँ, जो मकान आप किराए पे उठाओगे उसका एक तो होता है एक्चुअल रेंट, लेकिन एक्चुअल रेंट के अलावा कुछ चीज़ें और होती हैं जो तुमने अभी सुनी, Municiple value, fair rent, standard rent, इन सब का भी ख्याल रखना होता है जब हम इनकम टैक्स के नज़रिए से बात करते हैं तो, क्योंकि रियल लाइफ में एक कॉमन मैन को तो इसके बारे में ही पता होता है, पर एक टैक्स स्टूडेंट को इन सब के बारे में भी पता होना चाहिए। वैसे नए प्रावधान अभी ये हैं कि अगर आपके पास ये मकान है ये एक और मकान है, आ, ये मकान और ये मकान, मतलब आप दो मकान चाहो तो let out sorry self occupied declare कर सकते हो। पहले एक ही मकान था, अभी दो मकान है। आप इस मकान को भी कह सकते हो मैं रहता हूँ, आप कह दो कि कभी-कभी मैं इस मकान में भी रहता हूँ, तो इन दोनों की आय आपकी शून्य हो जाएगी। तो अब अगर आपका तीसरा मकान अगर है, एक बात और बता दूँ, तीसरा मकान सच में किराए पर है तो भी टैक्स लगेगा, और अगर किराए पे नहीं उठाया है तो भी उसकी टैक्स कैलकुलेशन होगी। ठीक है, मैं फिर कहता हूँ, थर्ड मकान अगर आपने किराए पे नहीं उठाया है तो भी उनकी उसकी इनकम टैक्सेबल होगी। ये सब कैसे होगा वो फिर के लिए आप अगले वीडियो में आइएगा। हाँ ठीक है। और इसके बाद अगर मैं इसको समराइज़ करूँ तो देखिए तीन सिचुएशन बनती है। अगर आपका मकान पूरे साल खाली रह गया तो आप सिंपल लॉजिक समझो, आपने कमाया ही नहीं तो आपकी इनकम ज़ीरो होगी। लेकिन कौन सी इनकम ज़ीरो होगी? आपका ग्रॉस एनुअल वैल्यू ज़ीरो होगा, ये थोड़ा सा देखना होगा, ठीक है। और अगर आपका मकान, अगर आपका मकान सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो उसकी एन ए वी ज़ीरो होगी, तो फ़र्क हो गया, ठीक है। अगर आप लॉजिकली समझें तो इसमें ग्रॉस एनुअल वैल्यू ज़ीरो है तो इसका मतलब है कि इसमें म्यूनसिपल टैक्स का डिडक्शन मिलेगा। और अगर आपका मकान सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो उसकी N A V, net annual value zero मानी जाती है। और अगर आपने मकान, अगर आपने मकान बिजनेस के लिए यूज़ किया है, मान लीजिए मेरी ये बिल्डिंग है लेकिन मैं इसके अंदर दुकान चलाता हूँ, तो फिर आप समझो कि ये एक तरह से दुकान आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट हो गई। अब अपन इस पर House Property की बात ही क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ये तो अब House Property रही नहीं, ये तो अब बिजनेस प्रॉपर्टी हो गई। तो इसका तो जो कुछ भी होगा, जो कुछ भी होगा वो पीजीबीपी हेड में होगा, इसका आपको यहाँ कुछ नहीं करना, ठीक है। तो House Property हेड में आपको कुछ नहीं करना। तो ये तीन अलग अलग केसेस हैं और तीनों के अलग अलग रिजल्ट हैं। तो अगर कोई बिल्डिंग है, उस बिल्डिंग में अगर आप दुकान चलाने लग गए या बिजनेस के लिए यूज़ करने लग गए तो उस मैटर को आप House Property में से हटा ही दो और उसको आप पीजीबीपी हेड में, यानी जो profit and gain from business profession होता है उसमें देखना देखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है डिडक्शंस या कटौतियाँ। देखिए जब आपका नेट एनुअल वैल्यू आ जाएगा, ठीक है, पहले स्टेप पे आपका ग्रॉस एनुअल वैल्यू आ जाएगा, फिर आपका नेट एनुअल वैल्यू आ जाएगा, उसके बाद आपको एक थर्टी परसेंट का स्टैंडर्ड डिडक्शन देना है। मतलब जैसे मान लो मान लो ये साबित हो गया कि मैंने मकान से दो लाख रुपए कमाया, तो मेरा, मैं कहूँगा सर मेरा खर्चा भी तो होता है, क्योंकि मेरा मकान का जैसे इंश्योरेंस है तो मेरा वो भी तो खर्चा होता है, या मेरे मकान के लिए हमने चौकीदार को रखा है, गार्ड को रखा है, तो उस पर भी तो खर्च होता है।
ठीक है, या हमने कहा कि सर डेप्रीसिएशन भी लो लगता है, तो देखिए इन सारे खर्चों को नहीं माना जाता, या एक खर्चा मेजर रिपेयर में भूल गया, रिपेयर का पैसा भी तो लगता है, तो इन सारे खर्चों को नहीं माना जाता। इंस्टीड ऑफ दैट आपको थर्टी परसेंट का फ्लैट डिडक्शन मिलेगा। इसे अगर आप समझें, दो लाख रुपए अगर इनकम है तो साठ हज़ार रुपया आपको डिडक्शन मिलेगा। अब आपका हो सकता है कि साठ हज़ार से ज़्यादा खर्चा हुआ हो और हो सकता है कि साठ हज़ार से कम खर्चा हो, लेकिन आपको जो डिडक्शन मिलेगा वो पूरा पूरा साठ हज़ार का मिलेगा, थर्टी परसेंट का फ्लैट डिडक्शन मिलेगा। ठीक है, इसके अलावा अगर आपने मकान के लिए कोई लोन लिया है, मकान देखो या तो इंसान मकान क्या करता है, बनवाता है, मकान या तो बनवाता है या बना बनाया खरीदता है। तो आपने चाहे बनवाया है चाहे ख़रीदा है, उसके लिए अगर आपने लोन लिया है, क्योंकि हाउसिंग लोन बहुत पॉपुलर है, तो उस लोन पे जो ब्याज है उसकी आपको कटौती मिलेगी। इस चैप्टर में अगर कोई सीखने लायक या टफ बात है, थोड़ी सी टफ है, तो वो इंटरेस्ट की कैलकुलेशन ही है। तो मैं अभी आपको ये बताने लगा कि आपकी जो एनएवी आएगी उसमें से आपको दो तरह के डिडक्शन मिलेंगे, एक तो मिलेगा आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन और एक आपको मिलेगा इंटरेस्ट का डिडक्शन। तो इन्होंने कहा स्टैंडर्ड डिडक्शन का सेक्शन है ट्वेंटी फोर ए, यह कटौती एनएवी के तीस परसेंट के बराबर होती है। यह कटौती मिलने के बाद आपको repair, insurance, rate, rates, annual charges के संबंध में कोई टैक्सेस नहीं, कोई डिडक्शन नहीं मिलती है। और अगर आपने मकान को बनाया है, ख़रीदा है, रिपेयर करवाया है, एक्सटेंशन करवाया है, एक्सपेंशन करवाया है, कोई लोन लिया है, तो उस पर जो ब्याज होगा उसकी आपको डिडक्शन मिलेगी। ठीक है सर। और एक और बात है कि जो इंटरेस्ट होगा उसमें आपको करंट ईयर का इंटरेस्ट तो देखना ही देखना है, और आपको इसके अलावा वन फिफ्थ डिडक्शन और मिलेगी प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड की। एक पीरियड होता है उसको बोलते हैं प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड। इसे आप यूँ समझिए कि आपका मकान एक अप्रैल तेरह को बनना शुरू हुआ, या आपने एक अप्रैल तेरह को लोन लिया और आपके मकान का कार्यक्रम पच्चीस अप्रैल दो हज़ार अट्ठारह तक चला, तो पच्चीस अप्रैल आप मत लो, उसकी जगह आप ले लो इकतीस मार्च दो हज़ार अठारह। आई रिपीट, आपने मकान के लिए लोन लिया अप्रैल तेरह में, मकान आपका सच में बना है पच्चीस अप्रैल को, लेकिन आपको पच्चीस अप्रैल तक नहीं जाना है, उससे पहले थर्टी फर्स्ट मार्च तक आप आ जाना। यहाँ से लेके यहाँ तक का ये जितना भी समय है, इस समय का आपको ब्याज निकालना है। ये जितना भी समय है आपको इसका ब्याज निकालना है और ब्याज निकाल के उसके पांच टुकड़े कर देने हैं। तो अगेन ये कैसे होगा मैं आपको अगले वीडियो में डेफिनेट्स बताऊंगा, जिसमें आप इंटरेस्ट का कैलकुलेशन भी सीखेंगे।